हर्याना की मुख्यमंत्री मनोहर लाल खटर इन दिनों कश्मीरी लड़कियों पर अपने बयान को लेकर विवादों में हैं सोशल मीडिया पर जहां उनके बयान की आलोचना हो रही है वहीं अब जम्मु कश्मीर के राज़पाल सत्यपाल मलक ने खटर पर निशाना साथ्थे हुए कहा है कि वो कश्मीर और कश्मीरियों पर इस तरह की बात को बिल्कुल बरदाश्ट नहीं करेंगे बता दे कि जम्मु कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद हर्याना की बीजेपी सरकार के मुख्यमंत्री खटर ने कहा कि अब हम कश्मीर से कश्मीरी लड़किया लाएंगे उनके इस बयान से बवाल मच गया और इस बीज उन्होंने ट्विटर पर सफाई देने की कोशिश की है कि उनके बयान को तोर मरोड कर पेश किया जा रहा है सत्यपाल मलिक ने एक हिंदी न्यूस चैनल के साथ बातचीत में कहा कि जिस सीम ने भी इस तरह की बात की है वो इसकी शिकायत विधान मंत्री मोदी से करेंगे उन्होंने चेतावनी दी कि इस तरह की बयान बाजी को बिल्कुल सहा नहीं जाएगा उन्होंने कहा कि राज में हालाद एद के बाद समान नहीं होने लगेंगे यूस टेस्ट